Good morning. SSC GD 2020-21 के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट और गुड न्यूज़ ये है कि ssc द्वारा एक लाख से अधिक रिक्त पदों पर भर्ती करने की तैयारी कर ली है। हालाँकि 2018 में कुछ पदों को ऐड करने की बात थी, संभावना व्यक्त की गई थी, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो जिन पदों को 2018 में जोड़ा जाना था वो पद भी इसी भर्ती में जुड़ने वाले हैं। तो इस तरह से ऑलमोस्ट एक लाख से अधिक रिक्त पद हैं, तो उसके सापेक्ष 75,000 टू 80,000 पदों पर ये VACANCY निकलने वाली है। बहुत बड़ा मौका है आपके लिए, अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो निश्चित रूप से इसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा और आपको एक जॉब मिल जाएगी, क्योंकि इसके बाद फिर आने वाले दो तीन वर्षों में कोई चांस नहीं बन रहा है नई भर्ती आने का। तो हम आपको बताएँगे कि प्रीवियस ईयर 2018 की कट ऑफ क्या थी और NOTIFICATION की डेट क्या है, SYLLABUS क्या है, AGE LIMIT क्या होगी और EXAM PATTERN क्या होगा। इसके साथ ही साथ पीईटी और पीएसटी के बारे में भी आपको इस बारे में कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। तो जानकारी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि इसका NOTIFICATION कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा। देखिए ये आपके सामने एग्ज़ाम कैलेंडर है जिसमें एक दस दो हज़ार बीस से इकतीस अगस्त 2021 तक के होने वाले सभी भर्तियों के बारे में date of advertisement, closing date और डेट ऑफ एग्ज़ाम दिया हुआ है। सारे एग्ज़ाम जो कि ssc के द्वारा कंडक्ट कराए जाने हैं। अब आप इसमें देखिए आगे बढ़िए और बिल्कुल लास्ट में आ जाइए तो देखिए लास्ट में 20 नंबर पर है कांस्टेबल gd इन सीएपीएफ। इसका जो एडवर्टीजमेंट की डेट है 25 तीन दो हज़ार इक्कीस, यानी 25 दो मार्च को इसका विज्ञापन आ जाएगा और 10 मई 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकेंगे। और इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो 2 अगस्त दो आठ दो हज़ार इक्कीस से लेकर के 25 आठ दो हज़ार इक्कीस तक होगा। यानी ये 24 दिन जो है आपकी परीक्षाएँ होंगी और 25 मार्च से इसका आवेदन शुरू हो जाएगा और ये इसका आवेदन 10 मई तक चलने वाला है। तो इस तरह से आपके पास एग्ज़ाम में अपीयर होने के लिए, एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए कुल सात महीने का समय शेष है, क्योंकि 2 अगस्त से परीक्षाएँ इसकी शुरू हो जाएँगी।
तो आइए अब आप बात कर लेते हैं syllabus, EXAM PATTERN और AGE LIMIT वगैरह के बारे में, प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में। लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप मेहनत शुरू कर दीजिए, तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा मौका है। इसके बाद इतना बड़ा मौका शायद ही कभी मिले। तो चलिए आगे देख लेते हैं syllabus, EXAM PATTERN। तो बात करते हैं SSC GD 2020-21 की। AGE LIMIT की बात करें तो 18 से 23 वर्ष, जो कि आरक्षित वर्गों के लिए नियमानुसार जो सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें रिलैक्सेशन मिलता है एज में। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 10th पास, हाई स्कूल पास होना चाहिए। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए अनरिजर्व ओबीसी और एससी कैटेगरी में 170 सेंटीमीटर, इसके अलावा हिल एरिया एसटी कैटेगरी के लिए जो है हाइट में छूट दी जाती है। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है अनरिजर्व ओबीसी और एससी की। मेल कैंडिडेट्स के लिए चेस्ट 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने पर 85 होना चाहिए। वेट की बात करें तो हाइट के according as per medical standard weight होना चाहिए। EXAM PATTERN की बात करें तो सबसे बड़ी बात यह है कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसका मतलब आप सभी 100 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करेंगे। एक पेपर होगा, उसमें 100 प्रश्न होंगे और 100 ही मार्क्स मिलेंगे आपको। जीके जीएस के 25 क्वेश्चन होंगे, 25 मार्क्स मिलेंगे। मैथ्स के 25 क्वेश्चन और 25 मार्क्स। इंग्लिश या हिंदी के 25 क्वेश्चन और 25 मार्क्स मिलते हैं। अब इंग्लिश और हिंदी में आपको ये कन्फ्यूज़न रहता है कि इंग्लिश ऑप्ट करें या हिंदी, तो मैं आपसे बत-, कहना चाहूँगा कि अगर आप नॉर्दर्न इंडिया के हैं तो आपको हिंदी ऑप्ट करना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि हिंदी का पेपर ऑलमोस्ट इजी होता है। रीजनिंग में 25 क्वेश्चंस होंगे और 25 मार्क्स मिलेंगे और इस तरह से 100 क्वेश्चन के 100 मार्क्स होंगे और आपको टाइम जो दिया जाएगा वो 90 मिनट का कुल समय, डेढ़ घंटे का समय आपको दिया जाएगा पेपर को सॉल्व करने की। अब आपको तैयारी के लिए मैं बता दूँ कि ऑलमोस्ट क्वेश्चन जो है वो इसमें रिपीट होते हैं। अगर आप 2018 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लेंगे सभी शिफ्टों के, या ssc MTS के भी सॉल्व कर लेंगे तो आपको इससे काफ़ी कुछ हेल्प मिलेगी, आप अच्छे से कर पाएंगे। 2018 की बात करें तो 5,35,169 कैंडिडेट्स को फिजिकल के लिए क्वालिफाई कराया गया था, जिसमें मेल कैंडिडेट थे चार लाख छियासठ हज़ार तीन सौ अठासी और फीमेल कैंडिडेट थे अड़सठ हज़ार सात सौ इक्यासी। तो इस तरह से बहुत बड़ा चांस है आपके लिए। इस बार का जो एग्ज़ाम होगा वैकेंसीज के अकॉर्डिंग कम से कम साढ़े सात से आठ लाख कैंडिडेट्स को क्वालिफाई कराया जाना है इस फिजिकल के लिए, इस भर्ती में। तो बहुत ही अच्छा चांस आपके लिए है। अब आइए देख लेते हैं पिछले साल की 2018 की कट ऑफ क्या रही है, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए और आप उसी के अकॉर्डिंगली तैयारी करें।
देखिए ये फीमेल कैंडिडेट्स की और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट एरिया की जो कट ऑफ है वो आपके सामने है। देखिए बिहार की अनरिजर्व कैटेगरी में आप देखिए तो 43.8, असम की है 35.03 और आगे बढ़िए देखिए पंजाब की है 51.9, राजस्थान की है 68.05 और ऐसे ही जो है आप देखिए उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश की 50.5 है, उत्तराखंड की 60.5 है और वेस्ट बंगाल की 33.0 है। ये थी बॉर्डर एरिया की। ऐसे ही आप देखिए जो है फीमेल कैंडिडेट्स की नक्सल एरिया की बात करें तो देखिए बिहार की 55.12 है, छत्तीसगढ़ की 47.4 है, झारखंड की 50.6 है और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा की भी देख लीजिए। मध्य प्रदेश की अनरिजर्व कैटेगरी की 58.8 है, महाराष्ट्र की 49.3 है, ओडिशा की 36.7 है और बात करें उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश की 50.3 है और वेस्ट बंगाल 50 35.2। तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कट ऑफ कितनी रही है। आप कहेंगे तो मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो कट ऑफ का अपलोड कर दूंगा। अब बात कर लेते हैं मेल कैंडिडेट्स की। अब ये मेल कैंडिडेट्स की जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया की कट ऑफ आपके सामने है। देखिए आंध्र प्रदेश की है अनरिजर्व की 48.9, असम की है 39.9, बिहार की है 76.7। अब आप देख लीजिए कि कितनी हाई कट ऑफ है, 76.7। ऐसे ही छत्तीसगढ़ की आप देखिए 53.17 है। इसके बाद आइए दिल्ली की बात करें तो 71.1, गुजरात की बात करें तो 51.5 और हरियाणा की बात करें तो 81.3। अब आप इसी से अंदाज लगाइए कि कितनी हाई कट ऑफ है। हरियाणा की 81.3, गुजरात की 51.5, दिल्ली की 71.1। तो आपको आइडिया हो गया होगा कि किस तरह से कितनी तैयारी आपको करनी है। आप चाहेंगे तो एक सेपरेट वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा, कमेंट करके आप बताइएगा तो मैं अलग से भी एक वीडियो अपलोड कर दूंगा इसके लिए। बात करें मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की तो देखिए मध्य प्रदेश की भी 70.04 है, महाराष्ट्र की 59.1 है और इसके बाद देखिए आपके सामने आ रहा है राजस्थान। राजस्थान की है 81.4 81.45। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल की बात करें तो उत्तर प्रदेश की 78.9, उत्तराखंड की 73.4 और वेस्ट बंगाल की इक्यावन पॉइंट टू। तो इस तरह से आप उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड के अगर आप रहने वाले हैं तो आपको 80 के आसपास जो है वो मार्क्स लाने पड़ेंगे। गुजरात, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल, बिहार, इन स्टेट्स में अगर आप हैं तो आपको 60 टू 65 के आसपास मार्क्स लाने पड़ेंगे। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.